Welcome to studinix. studinix पे मैं Santosh Sir आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। आज के लेक्चर में फ्रेंड्स हम पढ़ने वाले हैं क्षेत्रमिति यानी mensuration. इससे फ्रेंड आपके एग्जामों में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हो, सभी एग्ज़ामों में हंड्रेड परसेंट है, एक से पाँच छः सात तक क्वेश्चन पूछता है, यानी एक से छः सात तक क्वेश्चन पूछता है। तो ऐसे टॉपिक को हम कैसे पढ़ेंगे, पूरा एकदम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। डिटेल में वन बाय वन हर पॉइंट को देखेंगे, यानी जीरो से पढ़ेंगे और एडवांस लेवल के जितने भी कॉन्सेप्ट होते हैं सभी को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज से हमारा लेक्चर स्टार्ट होगा। पर डे आपको लेक्चर मिलेगा, तो पर डे आप लोग वॉच करिएगा और जो भी क्वेश्चन आपको ना समझ में आए, जो भी कॉन्सेप्ट ना समझ में आए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, या आप टेलीग्राम चैनल पे कमेंट करिएगा या व्हाट्सएप नंबर में कमेंट करिएगा, ठीक है। कहीं भी आप कमेंट करके मुझे सूचना कर दीजिएगा कि सर हमें यहाँ पे समझ में नहीं आया, तो मैं उसको अगले वीडियो जो शूट करने से पहले मैं उसको पहले आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं अपना क्षेत्रमिति। तो देखिएगा फ्रेंड्स, पहले हम पढ़ेंगे इसके कुछ बेसिक पॉइंट्स। जैसे देखिएगा क्षेत्र मिति, यही हमारा है ना आज का क्लास, इसी पे हमारा आज का क्लास है। यानी इसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, mensuration, mensuration, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये दो शब्दों से बना हुआ है, दो शब्दों से बना हुआ है। कैसे देखिएगा, यहाँ पे आपका यहाँ तक आपका एक शब्द हो गया क्षेत्र, उसके बाद यहाँ से आपका क्या है, दूसरा शब्द है मिति, यानी क्षेत्र मिति, mensuration. अब देखिए फ्रेंड्स, क्षेत्र का मतलब आपको पता ही है क्या होता है, क्षेत्र होता है यानी फील्ड होता है। क्या होता है, क्षेत्र होता है, इस क्षेत्र, ठीक है। क्षेत्र यानी आप इसको कह सकते हैं भाग, ठीक है, भाग कह सकते हैं। और दूसरा कह सकते हैं आप लोग क्या कहते हैं, एरिया। एरिया भी तो इसी को कहते हैं, क्षेत्रफल। इसे हम क्षेत्र को क्षेत्रफल कहते हैं यानी एरिया। अब इसी को हम क्या कहते हैं, क्षेत्रफल। पूरा डिटेल में क्षेत्र, एरिया को क्षेत्रफल कहते हैं, ठीक है। अब देखिए मिति का मतलब क्या होता है, माप। क्या होता है, माप, मेजोर होता है। क्या होता है, मेजोर, ठीक है। मिति का मतलब आपका माप होता है। क्या होता है, माप। अब क्षेत्र का मतलब क्षेत्रफल, एरिया, यानी किसी का पर्टिकुलर एरिया, मतलब कोई पर्टिकुलर एरिया है, इसका आपका क्षेत्र, इसका क्या क्षेत्र है, ठीक है, क्या इसकी माप है, यानी कितना इसका ये क्षेत्र है और ये कितना इसकी माप है, ठीक है, कितना इसकी माप है, यही हमें क्षेत्रफल यानी mensuration में हमें पढ़ेंगे। किसमें, क्षेत्रमिति यानी mensuration में पढ़ेंगे। तो चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला पॉइंट हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखिएगा।
अगला पॉइंट, ये तो आपके कुछ बेसिक थे इसके, इसका मतलब क्या होता है, क्षेत्र मिति यानी mensuration का मतलब होता है क्या, ये अभी आप लोगों ने जाना। उसके बाद देखिएगा अगला पॉइंट क्या है, अगला आपको मिलेगा, ये मिलेगा क्या है, देखिएगा आपको मिलेगा टू डी और दो फिगर मिलते हैं और एक तीसरा एक मिलता है, एक फिगर आपको मिलेगा टू डी और एक होता है क्या थ्री डी। टू डी में क्या आते हैं, पहले इसको पूरा देखेंगे क्या होता है इसका मतलब, यानी टू डायमेन, ठीक है, स्नल, टू डायमेंशनल, ठीक है, two dimensional plane, plane figure, इसे टू डायमेंशनल प्लेन फिगर कहते हैं। किसके हो, टू डी को। अब इसमें क्या आता है देखिएगा, टू डायमेंशनल प्लेन फिगर में क्या आता है आपका, देखिएगा फ्रेंड्स, अब इसमें आपका आएगा परिमाप, परिमाप और क्षेत्रमिति, क्षेत्र परिमाप और क्या आता है क्षेत्रफल, परिमाप और आपका आएगा क्या क्षेत्रफल। यानी टू डायमेंशनल प्लेन फिगर में आपको ज्ञात करना रहेगा परिमाप और क्षेत्रफल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे थ्री डायमेंशनल में क्या ज्ञात करना रहेगा, थ्री डायमेंशनल में इसको पहले लिख लेते हैं, थ्री डायमेंशनल, ठीक है, फिगर, इसको हम थ्री डायमेंशनल फिगर बोलते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, थ्री डायमेंशनल फिगर में क्या ज्ञात करना रहेगा, इसमें आपका रहेगा पृष्ठीय, पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, क्या रहेगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। यानी कोई पार्टिकुलर फिगर दे दिया गया है, दे दिया जाएगा, उसमें आपको पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन पता करना रहेगा। Three di two dimension two dimensional figure में क्या होता है आपका कि आपका परिमाप और क्षेत्रफल ज्ञात करना रहता है। थ्री डायमेंशनल में यही होता है, थ्री डी में आपको पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन ज्ञात करना रहेगा, ठीक है। तो ये हमारे इसका मतलब है, टू डी का मतलब आप समझ गए क्या होता है और थ्री डी का मतलब आप लोग समझ गए क्या होता है, ठीक है। तो चलिए अब पहले पढ़ते हैं हम टू डी, यानी टू डी पढ़ेंगे, उसके बाद हम थ्री डी पढ़ेंगे। तो देखिएगा अगला पॉइंट टू डी। अब टू डी में कौन कौन से फिगर आते हैं, किस किस के आते हैं, सभी को पहले देखेंगे उसके बाद स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखिएगा अब देखिए हमारा पहला टू डी में, किसमें, टू डी में पहला आपका आता है क्या, त्रिभुज। त्रिभुज यानी हम इसको कहते हैं ट्रायंगल, ट्रायंगल, ठीक है। पहला ये आएगा इसका फिगर, और दूसरा आपका आएगा आयत, दूसरा आपका आएगा क्या, आयत, यानी इसे कहते हैं रेक्टेंगल, रेक्टेंगल, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद इसी में तीसरा आता है क्या आपका वर्ग, इसको हम कहते हैं इंग्लिश में स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर। अगला देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ ई है। अगला हमारा पॉइंट है फोर, फोर में आपका क्या आएगा, देखिएगा स्क्वायर, वृत्त, सर्कल, क्या आएगा, वृत्त आएगा, यानी आपको आएगा सर्कल। उसके बाद आपका आएगा फोर्थ पॉइंट चतुर्भुज, चतुर्भुज, ठीक है, यानी हम इसको क्या कहते हैं, क्वाड्रिक, ठीक है, क्वाड्रिक लेटरल, क्वाड्री क्वाड्रिक लेटरल, ठीक है, यही कहते हैं, ठीक है। ये हो गया चतुर्भुज। उसके बाद अगला पॉइंट हमारा क्या आता है, अगला पॉइंट देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा पॉइंट है इसको। अब इसमें आपको पूछ लेगा अंतः केंद्र, इन सेंटर, अंतः केंद्र, ठीक है, परिकेंद्र, परिकेंद्र। जैसे जैसे हम लोग हम लिख रहे हैं वैसे वैसे आप लोग लिख लीजिए। उसके बाद और क्या पूछेगा, अंतर्वृत्त, अंतर्वृत्त, और पूछेगा परिवृत्त, परिवृत्त, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स एक और आपको पूछ लेगा, यहाँ पे देख लीजिए। अगला पॉइंट हमारा क्या है, ये था सिक्स, उसके बाद सेवन ऊपर लिख दे रहे हैं यहाँ पे। अगला पॉइंट आपको पूछ लेगा रूम, यानी कमरा। अब ये कमरा का मतलब क्या है, आपको एक पर्टिकुलर रूम रहता है, जैसे आपका रूम होगा, ठीक है, इसमें कितनी, देखिए ऐसे तो रूम रहता है आपका, यहाँ पे ऐसे कुछ रहता है, मान लीजिए ऐसे कुछ, यानी रूम आप जानते ही हैं कि क्या होता है, ऊपर नीचे दाएं बाएं, ठीक है, यही होता है, दाएं बाएं और आगे पीछे, यही तो होते हैं, इतनी दीवारें होते हैं रूम में, तो रूम भी होता है। अब रूम को कैसे सॉल्व करेंगे, जब इसका नंबर आएगा सेवन नंबर पे है तो इसको सेवन नंबर पे ही देखेंगे, ठीक है। तो अब देखिए ये हमारे टू डी फिगर हैं, टू डी फिगर हैं। उसके बाद अब थ्री डी में क्या आएगा, पहले इसको भी जान लेते हैं, ये पहले आप लोग नोट कर लीजिए।
चलिए, आप लोगों ने कर लिया होगा वीडियो पॉज कर कर। अब चलिए हम बढ़ते हैं थ्री डी के। थ्री डी के कौन कौन से फिगर आते हैं इसमें, उसको भी जान लेते हैं। देखिएगा, अब हम पढ़ेंगे थ्री डी। थ्री डी में कौन कौन से आते हैं देखिएगा। थ्री डी में आपका पहला आएगा घन और घनाभ, ठीक है, घन और घनाभ, इसको क्या कहते हैं? क्यूब एंड क्यूबॉइड, क्यूबॉइड, ठीक है, यही कहते हैं, ठीक है। अब देखिए दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट आपका दे देगा बेलन। इसका बेलन क्या होता है? सिलेंडर, इसको हम कहते हैं सिलेंडर, सिलेंडर होता है, ठीक है। अगला देखिए सिलेंडर, यहाँ पे एन रहेगा। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट आपको दे देगा शंकु यानी कोन। उसके बाद शंकु, उसके बाद अगला पॉइंट देखिएगा, अगला पॉइंट आपको दे देगा गोला, इसको कहते हैं स्फेयर। क्या कहते हैं? स्फेयर, स्फेयर, ठीक है। यानी थ्री डी फिगर में आपको रहेगा घन, घनाभ रहेगा, उसके बाद बेलन रहेगा यानी सिलेंडर रहेगा, उसके बाद इसमें क्या रहेगा? शंकु रहेगा, उसके बाद आखिरी में आपका गोला यानी स्फेयर रहेगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद एक पॉइंट और बचता है, पॉइंट नंबर फाइव, इसमें आपका पिरामिड आता है। पिरामिड, पिरामिड आप लोगों ने देखा है? देखा है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो नेट पे सर्च करके देख लीजिए कैसा पिरामिड होता है। और इसी, इसी में दोनों साथ में लेके चलेंगे, एक रहेगा आपका प्रिज्म, ठीक है, प्रिज्म और पिरामिड।
पिरामिड, ठीक है, एंड प्रिज्म, ये हो गया। यानी पांच पॉइंट रहते हैं, इसको छोड़ दीजिएगा, इस ये थ्री डी में नहीं आता है, ठीक है। यानी थ्री डी में आपका घन घनाभ आएगा और बेलन, शंकु, गोला, उसके बाद ये लास्ट हमारा पॉइंट क्या बचता है, पिरामिड। तो इसको भी हम पूरा डिटेल में देखेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। पहले टू डी स्टार्ट करेंगे, उसके बाद जब हमारा टू डी खत्म हो जाएगा उसके बाद थ्री डी स्टार्ट करेंगे। तो पूरा देखिएगा, जितनी भी लेक्चर आएगा पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं पूरा कंप्लीट पे पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं टू डी। तो चलिए फ्रेंड अब स्टार्ट करते हैं हम टू डी। टू डी में हमने पहला पॉइंट क्या लिखा था बताइए, आप लोगों ने नोट किया होगा, देखिए कॉपी में, चलिए देख लिए होंगे क्या है, त्रिभुज, यही हमने लिखा है ना, त्रिभुज, ठीक है। अब इसे हम क्या कहते हैं, ट्रायंगल, ठीक है। देखिएगा अब पहले इसको समझते हैं, इस ट्रायंगल कितने प्रकार के ट्रायंगल होते हैं। तो देखिएगा पहला यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे पहले देखिए क्या आता है, स्केलन, स्केलन, ठीक है, यहाँ पे स्केलन ट्रायंगल यानी विषमबाहु, विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। अब देखिए ये विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है, पहले देखिए इसको समझेंगे। विषमबाहु ये वाला होता है फिगर, देखिएगा ये होता है, मतलब इसमें ये होता है, ये एक भुजा है, दूसरी भुजा ये है, तीसरी भुजा ये है। यानी विषमबाहु त्रिभुज में क्या होता है कि सभी जो होती हैं भुजाएं वो आपस में समान नहीं रहती हैं, यानी इक्वल नहीं रहती हैं, सभी अलग अलग रहती हैं। इस फिगर में लग रहा होगा कुछ भुजाएं सेम है लेकिन सभी क्या होती हैं, अलग होती हैं। तो इसको पहले हम यहीं पे लिख लेते हैं, छोटा सा बना लेते हैं, ठीक है। देखिएगा क्योंकि अभी हमें और भी समझना है। ये हमारा हो गया क्या, स्केलन ट्रायंगल। उसके बाद हम पढ़ते हैं नेक्स्ट ट्रायंगल, देखिएगा दूसरा आपका आता है, ये पहला है आइसोस, क्या आता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल। अब इसको क्या कहते हैं बताइए, समद्विबाहु। क्या कहते हैं, समद्विबाहु ट्रायंगल, समद्विबाहु ट्रायंगल। अब समद्विबाहु ट्रायंगल कैसे होता है देखिएगा, यहाँ पे देख लीजिए छोटा सा। समद्विबाहु ट्रायंगल में ये होता है कि इनकी दो भुजाएं क्या होती हैं, सेम होती हैं, तो उसे क्या कहते हैं हम, समद्विबाहु ट्रायंगल यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल। अब अगला बढ़ते हैं नेक्स्ट ट्रायंगल, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, इक्विलेटरल, इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल। अगर कोई स्पेलिंग गलत हो गई हो तो आप लोग सही कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि हम जानते ही मैथ के टीचर हैं। इसको कहते हैं समबाहु, ये समबाहु है और कुछ मत मान लीजिएगा। चलिए इसको हम पहले फिर से लिख देते हैं, समबाहु, समबाहु त्रिभुज, ठीक है। अब समबाहु त्रिभुज में क्या होता है फ्रेंड्स, देखिएगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये स्पेलिंग सही है ना, हाँ सही है, इक्विलेटरल, हाँ ठीक है, लेटरल, ठीक। अब ये ई है, समझ जाइएगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, इसकी सभी साइड इक्वल होती हैं। इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, समबाहु त्रिभुज में सभी साइडें आपस में इक्वल होंगी, सभी साइडें क्या होंगी, इक्वल होंगी, तो उसे कहते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब देखिए कुछ एंगल होते हैं, जैसे एक होता है राइट एंगल, राइट एंगल ये कैसे बनता है, एंगल ट्रायंगल। ये कैसे बनता है, जिसकी एक साइड, जिसका एक एंगल क्या हो, राइट एंगल हो। जैसे यहाँ पे अगला पॉइंट ये होगा, पॉइंट नंबर फोर, जिसका एक एंगल राइट एंगल हो, ये नहीं ये वाला एंगल मान लेते हैं 90 डिग्री का होगा, जिसका एक एंगल क्या होगा, 90 डिग्री का होगा, वो हमारा राइट एंगल ट्रायंगल होगा, यानी समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, ठीक है। इसे क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज, त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं point number five. Point number five में क्या आता है, न्यून कोण, न्यून कोण, न्यून कोण, ठीक है। अब देखिए इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, acute angle, acute angle triangle, acute angle triangle. अब ये क्या होता है, इसकी देखिए फ्रेंड्स, इसका क्या होता है, एक एंगल 90 डिग्री, यानी एंगल क्या होते हैं, ये वाला एंगल 90 डिग्री से छोटा होता है, यानी मान लेते हैं ये एंगल आपका थीटा है, तो ये क्या होगा आपका 90 डिग्री से छोटा होगा, ठीक है। उसे ही हम क्या कहते हैं, एक्यूट एंगल कहते हैं। उसके बाद आपका आता है आखिरी में ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल। तो इसको पहले इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद हम बताते हैं अगला। जल्दी से आप लोग नोट करिए। चलिए अगला बताते हैं ऑब्ट्यूज एंगल। देखिएगा ऑब्ट्यूज एंगल, जो भी पॉइंट रहा होगा लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। अब पढ़ते हैं ऑब्ट्यूज, ऑब्ट्यूज, ठीक है, एंगल ट्रायंगल, एंगल ट्रायंगल, यही है ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, यही है आपका ऑब्ट्यूज। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको कैसे, इसे कहते हैं, इसको क्या कहते हैं बताइए, अधिक कोण, अधिक कोण। अब देखिए फ्रेंड्स, अधिक कोण कैसे बनेगा, यहाँ पे, यानी इसमें ये रहेगा कि जिसका एंगल 90 डिग्री से, जिसका एंगल क्या हो, बड़ा हो, यानी इसको मान लेते हैं थीटा, तो अब क्या है ये 90 डिग्री से बड़ा है, 90 डिग्री से बड़ा है ना, ये वाला एंगल 90 डिग्री से बड़ा है, तो इसे ही कहते हैं ऑब्ट्यूज एंगल, यानी अधिक कोण, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ पॉइंट्स, कुछ एंगल्स थे। तो अब कल हम स्टार्ट करेंगे स्केलन ट्रायंगल्स के जितने भी पॉइंट्स होते हैं क्षेत्रमिति में, पहले उसको डिस्कस करेंगे। पहले आपको सिंपल ट्रायंगल पढ़ाएंगे, यानी सिंपल ट्रायंगल में एरिया क्या होता है, परिमाप क्या होता है, तो कल के वीडियो में देखेंगे। तो आज का लेक्चर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इसलिए हमने पहले इसको बना दिया है। कल का भी लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। कल आपका हर कॉन्सेप्ट, कल थ्योरी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। पहले आपको थ्योरी बता देंगे, उसके बाद थ्योरी पे बेस्ड क्वेश्चन करवा देंगे, तो इससे आपका पूरा क्षेत्रमिति यानी mensuration कंप्लीट हो जाएगा। तो आज के लेक्चर ये कैसा लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कल के लेक्चर में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।